वाहे गुरुजी एक ओ अंकार सत्नाम करता पुर्ख निर्पाओ निर्वैर अकाल मूर्त जुनी सैप अंगुर परसाद जप आद सच जुगाद सच है पी सच नान खोसी पी सच सोच ना हो वही जे सोची लाखवार चुपै चुपना हो वही जे लाए रहा लिवतार पुखे आ पुखना उत्री जे बनना पुर्या पार सहस स्यान पाला खो हिता एक न चलना नाल केव सच्यारा होई है केव कूड़ा तुटै पाल हुकमर जाई चलना नानक लिखिया नाल ह हुक्मि होवन आकार — हुक्मना कहया जाई ुक्मि होवन जि यह खूम मिलाइवड़ए तुम नीच ऩुह भुख्ध्यक op कुपँपाई है kina हुक्मी भखसी इसे Spekk flashing ना कोई नान खुक्भ मैं जेـů पुझ जह ता हूं, मैं कहना कोई गावए को तान दाते जान नीसान गावए को गुंड बढ़ी आई चार गावए को विध्या विकंवी चार गावए को साज करी ताणखे हे गावए को जिय लेफिर दे हे गावय को जा पैदि से दूरे गाव발 को वेख यहाद्राह दूरे कातरा कती नायाव थोटे काते काती कॉटी कोट्च कोटे देदादे लेंदे थक पाए जुगए जबंतर खाई खाई हुकम हुकुम चलाए रहो नान कEO इकसे वे परवाह साचा साहब साच नाए पाख्या पाऊ पार आख्या मंगह देए दाद करे दातार। फिर के अगए रख्या जित दुश्या दरबार। मुहाँ के बोलन बोली जित सुन तरे प्यार। अंगरत बेला सचना ओडिया इवीचार। कर्मिया वै कपड़ा नदरी मुखदवार। नानके वै जानिया सब आपे सचयार। ताप्या ना जाए कीता ना होए आपे आपने जन सोए। जेन सेवे आतिन पाया मान। नानक गाविया गुणिन दान। गाविया सुनिया मन रखिया पाओ दुख पर हर सुख कर ले उसर गुर्ट गुर्क बर्मांगुर्प competing माई जे हो जाना या क्कानाही कहना का थो नौना जाई गुरा एक दे बुजाई सबना जिया का एक उदाता सो मै विस्रना जाई एतीस पावाविण पाणे के नाय करी जेती से ठुपाई वे खाविण करमा के मिलेलई मत विचरतन जवाहर मानिक जेक गुरकी सेख सुनी गुरा एक देव जाई सबना जीया का एक उदाता सो मैं विस्सरना जाई जे जुग चारे आरजा होर्द सुनी होए नवाखंडा विच जानिया नाल चला सब कोई चंगा नावर खाय का एजस्कीत जगले है जेतिस नदरना यावाईता वातना पुच्छा के कीटा एंदर कीट कारदो सीदोस्त तरहे नानक नर गुणें गुण करे गुण वंतियां गुण देते हा कोई नसुजई जेतिस गुण कोई करे सुने है सिद पीर सुरनात सुने है तर्त तवल आकास सुने है दीपलो पाताल सुने है पोहिदा सुका कालो नानक पकता सुदा विगासो सुने है दूख पाप का नासो सुने है इस्वर बर्मा इंदो सुने है मुकसा लहन मंदो सुने है जोग जोगत तन पेद सुने है सास मनने की इगत कही न जाएं जेको कहे, मंने मारग ठाक न पाए मन पास्याँ पर मन भजिग जाए। जे को मन जाना मन कोई मन ने पाव है मुफदवार मन ने परवार सादार मन ने तरह तरह गुर सिख मन नानक पवेन पिक ऐसा नाम जन होई जे को मन जाना मन कोई पंच परवान पंच परदान पंचे पाव है दर गहमान पंचे सोह है धार राजान पंचा का कुरेक तिहान जे को कह करे भी चार करते कह करना नाहीं सुमार तालत अर्मद्या का पूत संतोक ताप रख्चा जिन सूत जे को पुझ जाए हो वैसे चियार ताला उपर केता पारो तरती होर फ्राइ होर होर तिस्ते पारतला कवन जोर जी जात रंगा के नाव सब ना लिख्या वरी कलाम यह लेखा लिख्या लिख्या केता हुए केता तान स्वाले हरूप केती दात जाना काउन कूत कीता पसाओ एको कवाओ तेस्ते होई लख दरियाओ पुदरत कवन कहाँ वीचार वारे अनजावाए एक वार जो तुद पावैसाई पलीकार तूसदास लामत निरंकार संख जाप संख पाओ संख पूजा संख तप्ताओ संख ग्रंत मुख वेद पाठ संख जोग मन रह है उदास संख पक्त गुण ग्यान वीचार संख सती संख दातार संख सूर्मों पक्सार संख मौन लेवलायतार कुदर्त कम्न कहां वीचार वार्या नजावाएक वार जोतुत पावसाई पलीकार तूस्त असलाम निरंकार संख मूर खंद कोर संख जोर हराम खोर संख अमर कर जाहे जोर संख गलवड अत्या कमाहे संख पापी पाप कर जाहे संख कूड आर कूड फिराहे संख मलेच मल पक खाहे आसंख निंदिक सिर कहा पार, नान को नीज कह वीचार, वार्या मन जावाए एक बार, जो तुद पावए, ऐसाई पलेकार, तुस्दा सलाम तनरंग कार, संख नाव, संख ताव, गमा गमा संख लुओ, संख कहा सिर्फार होए, अक्री नाम अक्री साला हा अक्री ग्यान की गुणगा हा अक्री लिखन बोलन बाने अक्रा सिरसंजोग बखाने जेने लिखे ते स्चिरना है जे फर्माई ते वतिपा है जे ता कीता ते ता नाओ विन्नावै नाही कुथाओ कुदर्त कवन कहा वीचार वार्यान जावा एकवार जो तुद पावै साई पलीकार तू सदा स्लाम निरंकार परिया हत पैर तन देह पाणी तो तै उत्रों सोखे है मूत पलिती कपड होए दे साबून लईया ओह तोए परिया मत पापा का संग ओह तोपै नावा का रंगे पुन्नी पापी अक्रना है करकर करना लिख लए जाओ अपे बीज या पे ही खाओ नान खुक्मी आभव जाओ तीर्थो तापो दया दात दानों जेको पावै तेल का मानों सुनेया मन्या मन कीता पाओ अंत्र गती रिथ मलना ओ सब गुण तेरे मैं नाहीं कोए विन गुण कीते पगत ना होए स्वास्ते आथे बानी बर्माओ साथ सुआन सदा मन चाओ कवण सो वेला वक्त कवण कवण थित्ते कवण वारो कवण से रुत्ती माओ कवण जित कुरान वक्त ना पायो का दिया जे लिखन लेक कुरान त्यत्वार ना जोगी जाना रुत्मा होना कोई जा करता से ठीक हो साच्छे आप पे जाना सोई किव कर आख्षा किवस व्याघवरनी किव जाना नानक अखण सब को आख़ै एक दू एक सियाना वड़ा साहिव सहसाथारह कहने कितेबा असलू एक ताहत। लेखा होई तलिखिया लेखा होई विणास। नानक बड़ाई आखिया आपे जाने हैं आप। सालाही सालाहे एती सुर्फ नपाईया नदियान तैव्आ पभैसमुंध नजानियाई स्मुंध सहा सुल्तान। गिरह से ittी मालतान। कीड़ी तलना हूवनी यीतिस छुमनौण विश्रह आंप। शिफ्ती कहना यांतू अंतुना करने देन ना यांतू अंतूना बेखण सुनना ना ना झापै क्या मान मान तो अंतूना जापै कीता आकार आष्णु अंतुना पारावार। अंत कर्ण केते बिललाहे ताके अंतना पाए जाहे एहो अंतना जाना कोई बहुता कईया बहुता होए वड़ा साहिब उच्छा धाओ उच्छे उच्छा नाओ एवड़ उच्छा होए कोई तिस उच्छे काओ जाना सोए जेवड़ आप जाना आप आपे आपे नानक नदरी करमी दाते, बहुता कर्म लिखिया ना जाये, बढड़ा दाता तेल ना तमाये, केते मंग애 जोधा पार, केते लै लै मुकरपाये, केते मूर्क खाही खाहे, केते लूखु ज़ात मार, एपे दात तेरी दातार, बंद खलासी पाने होए हूर आख न सका कोए जे को खाए को अखन पाए वो जाने जेतिया मुए खाए आपे जाने आपे दे है या कहसे पे के इके है जिस नो बक्से सिफ्ट सालाह नानक पात्षा ही पात्षा हो अमुल गुण अमुल बापार अमुल बापार ये मुल पंडार अमुल आभ है मुल ले जाए अमुल पाय मुल असमा है मुल तर्म मुल दीबान अमुल तल मुल पर्वान अमुल बक्सीस मुल नीसान अमुल कर्म मुल फुर्मान अमुलो अमुल आख्याना जाए आख्या आख् बर्मे आखे इंद आखे गोपी ते गोविंद आखे इसरे आखे सिद आखे केते कीते बुद्ध आखे दानवे आखे देव आखे सोरनार मौन जनसेव केते आखे आखन पाहे केते कहे कहे उठ उठ जाहे एते कीते होर क्रेह ताख न सकय के इके जेवड़ पावे तेवड़ होए नानक जाने साचा सोए जेक वक्ष बोल विगाड ता लिखिया सेर गावारा गावार सो दारु केहा सो कारु केहा जित भै सर्वस मले वाजे नादन एक संखा केते बाव नहारे केते राग परीसियों कैयन केते गावन हारे गाव है तोनों पाउन पाणी बैसंतर गाव है राजा तर्म दवारे गाव है चेत गुपत लिख जान हैं लिख लिख तर्म वीचारे गावे इसर बरमांदेवी सोन सदा सवारे गावे इंदेदा सन बैठे देवते आंदर नाले गावे सिद समधी अंदर गावन साध विचारे गावन जती सती संदोखी गावे वीर करारे गावन पंडित पढ़न रखी सर जोग जोग वेदा नाले गावे मोहनिया मन मोहने सुर लुगा मच पयाले गावन रत नूँपाइए तेरे अच-ब तीर्थ नाले गाव है जोद बाद बल सूरा गवैक खाण इंचारे गवैक पंड़ बंड़ वर पंड़ा कार कर रखे तारे से यह तुद नों गाव है जो तुद पावन रते तेरे पक्तरसले और के ते गावन से मैं चितना आवन नानुक्ष क्या वीचारे सोई सोई सदा सच साहब साचा साचीनाई है पी होसी जाए नजासी रचना जिन रचाई रंगी रंगी पाती करकर जिन सी माया जिनों पाई करकर वेखाय कीताया अपना जिवतिस्दी वड़ियाई जो तिस पावै सोई करसी हुक्मना करना जाई सो पात साहो सहां पात साहब न करहन रुजाई मुंदा संतोख सर्मपत चोली त्यान की करह भी फूटे किन्था काल कुवारी काया जोगत दंडा पर्तीत आई पंथी सगल जमाती मन जीता है जाग जीत आदेश तिसा आदेश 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 अनीलो अनाद अनाहते जुग जुग एक कोव एक आमाई जुगत वियाई तेंचेल परवाण एक संसारी एक पंढारी एक लाए दीवान जीतस पावेत वैचलावै जीव होवै पुर्माण ओह वेखाय उन्हा नतर्नायावै बहुता यह विडान आदेश तिसा आदेश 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 आनीलो अनाद अनाहत जुग जूग एकोवेश आशन लोय लोय पंडार जो किष्पाइस वेकावार करकर वेक है सिर्जनहार नानक सच्चे की साची कार आधेस्त सवय अधेस आधेस अनेलो अनाध अनाहत जुग जूग एकोवेश एक दूजी भहु लाख होह है लाख वीस लाख लाख आसकी कीटाया इरीस नानक नद्री पाईया कूड़ी कूड़े ठीस आखन जोर चुपए नहें जोर जोर ना मंगन देन नहें जोर जोर ना जीवन मर्न नहें जोर जोर ना राजमाल मनसोर जोर ना सुर्ती ग्यान वीचार जोर ना जुकती छुटे संसार जिस हत जोर कर वेख पाणि अगनी पाताल तीस्विच तर्ती था प्रखी तर्मसाल तीस्विच जीए जुगत के रंग तिनके नामन एक नंत कर्मी कर्मी होई वीचार। सचायाप्र सचा द्रबार। तित्य सोंद पंच परवाण अदरी कर्म पवै नीशाण। हच पकाई यो थैपाई नानक गया जा पैजाए तर्म खंड कायो तर्म ग्यान खंड काया ख़ो कर्म। केते पवन पानी वैसंतर केते कान महेश। केते बर में काट कड़्य है रूपरंग केवेश। केतिया कर्म प केते केते रतन समंद केतिया खाणी केतिया बाणी केते पातन रिंद केतिया सुर्थी सेवक केते नानक अंतना अंत ग्यान खंड में ग्यान परचंड तित्या नाद मिनोद कोड़ अनंद सर्मखंड की बाणी रूप तित्या काड़ कड़िया बहुत अनूप ताकिया गल्ला क ही आना जाहे जैको कहे पिछह पश्टाए किअ सुर्थ मत मन बुद्ध तित्य कडिया सुरां सदा की सुद्ध कर्म खंड की बानी जोड तित्या होड़ना कोई होड़ तित्या जोद महां बल्सूर तिन मैं राम रहा परपूर है तित्या सीतो सितमे ममाहे किए नो रूप में कद्रे महें ना ओहें म्रह नठाक煳 जाहर जिनकराम भस जपिंडा बमटं इंच पाधे लुह कर अनद माल करणर रिखार कर वेकषित्स करण harvest किछ सब्सक्राइब अहरण मत वेद हतियार पाओ खला अगिन तपताओ पांडा पाओ अंग्र तो तित आले कडिया सवद सचीटक साल जिनको नदर कर्म तिनकार नानक नदरी नदर निहाल सलोक पवन गुरु पाणी पताओ माता तर्त मात दिवसरात दोए दाई दाया खेलाई सगल जगत चगियाया बुरियाया वच्चे तर्म हदूर कर्मियाप अपनी के नेड़ा के दूर जिन्नी नामत आया गए मसकत काल नानक ते मखुझले केती छुटी नाल वाहि गुरु जी का खाल सा वाहि गुरु जी की फते एकोंकार सत्ना करता पुरक निर्पो निर्वेर अकार नूरत अजुनी सैभं गुरु परसाद जाप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच सोचे सोचना हो वई जे सोची लखवार चुपए चुपना हो वई जे लायरा लवतार पुखिया पुखना उतरी जे बनना पुरिया पारन सहस्यान पालक हो है ता एक न चले नान किव सच जियारा हो ये किव कूडे पुटे पालो हुक्म रजाई जलना नानक लिख्याना मात की आसीस पूता मात की आसीस पूता मात की आसीस निमखना बिसरों तुमको हर घार सदा पजो जगदीश पूता मात की आसीस मात की आसीस पूता माता की आसी सब जिस मरत सब किल विकना से इतरी हो ए हुदारो जिस मरत सब किल विकना से इतरी हो ए हुदारो सोहार हार तुम सदगी जापो जाका यंत न पारो सोहार हार तुम सदगी जापो जाका अंत न पारो जाका अंत न पारो पूता माता की आसी सब माता की आसी सब माता की आसी सब निमखना बिसरो तुम तो घार घार निमखना बिसरो तुम तो घार घार सदाप जो जगदीश पूता माता की आसी सब पूतार मात्ता की आसीस सत्गुर्तुम को होए दियाला संत संध तेरी प्रीप सत्गुर्तुम को होए दियाला संत सांग तेरी प्रीत कापड़ पात पर मेशर राखी पोजन कीरतन नीत कापड़ पात पर मेशर राखी पूजन कीरतन नीत पूता मात्त की आसीस मात्त की आसीस पूता मात्त की आसीस निमकुना बिसरो तुमको घार घार सदा पजो जगदिश पूता मात्त की आसीस मात्त की आसीस पूता मात्त की आसीस अम्रत्त पीवो सदाचर जीवो अर्सिम्रत्त अनत्त अनन्ता अम्रत्त पीवो सदाचर जीवो अर्सिम्रत्त अनत्त अनन्ता रांगत मासा पूरन में आसा कब हे न व्यापे चिन्ता कब हे न व्यापे चिन्ता कब हे न व्यापे चिन्ता पूता माता की आसीस माता की आसीस पूता माता की आसीस माता की आसीस पूता माता की आसीस माता की आसीस माता की आसीस माता की आसीस कर दो माता की आसी कर दो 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 गुर्पर में सरसार ना जाने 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 प्यार से बोलिये धन गुर्पर में प्यार से बोलिये धन गुर्पर में धन गुर्पर में बेटा तुम्हारा धरती पर जानेaps अगया है भगवान बालक से कह रहे हैं, बेटा, तुम्हारा धर्ती पर जाने का समय आ गया है बच्चा रोप परता है, उदास हो जाता है, कि है भगवान मैं आपके बिना नहीं रह पाऊंगा मैं आपके बिना नहीं रह पाऊंगा, धर्ती पर मेरा ख्याल कौन रखेगा मैं किसी को नहीं जानता धर्ती पर, भगवान कहते हैं बेटा, तेरे लिए मैंने एक फरिष्टा बेजा है धर्ती पर, तुझ से पहले, जो तेरा ख्याल रखेगा बालक कहता है, मुझे बोलना नहीं आता, मुझे कुछ चाहिए होगा, कौन समझेगा कि मुझे कब क्या चाहिए है, मेरी जरूरत कौन पूरी करेगा, मुझे कब भूख लगी है, कब प्यास लगी है गवान कहते हैं, बेटा, जो फरिष्टा तुम्हारे लिए धर्ती पर भेजा है, तुम्हें उसे बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी तुम्हारा चेहरा देखकर, वो समझ आएगा, तुम्हें कब क्या चाहिए, क्या हर से वो लिए धन गुर नाने का वालक फिर सवाल उठाता है, मुझे दुनिया की समझ नहीं है, धर्ती पर बड़ी सारी मुसिप्ती आएगी, रुकावटी आएगी जीवन में कौन सोजी देगा, कौन रास्ता दिखाएगा, विवान कहते हैं, बेटा, वो फरिष्टा, बस उसके कहें में रहना, वो जैसा कहें वैसा करते जाना, तेरी जिन्दगी में कोई रुकावट नहीं आएगी, प्यार से वहली अधन गुर्णान, बालक कहता है, ये भगवान, मुझे पर कोई बड़ी मुसिबत आ गई, मेरी जान पर बनाई, कौन मेरी रक्षा करेगा, बगवान कहते है, मुसकरा कर बेट प्यार से वहली अधन गुर्णान, आखिर में बालक कहता है, सब कुछ ठीक है भगवान, पर तेरे दर्शनों के बिना मैं उदास हो जाऊंगा, मैं जब उदास हो जांगो तेरे दर्शनों के बिना, वो प्यास मेरी कैसे मिटेगी, तो भगवान कहने लगे, जब तुझे म उस फरिष्टे का चहरा देख लेना, उस फरिष्टे के चहरे में मैं ही तुझे दिखाई दूंगा, और तेरे उदासी खतम हो जाएगी, जब भगवान कहते है, तेरे जाने का समय हो गया, जहां अब बालक कहता है, एक बात बता दो, उस फरिष्टे का नाम तो बता दो, जिसके पास आप भेज रहे हो मुझे, बड़ान कहता है, नाम माईने नहीं रखता है, और धर्ती पर तो उसे मा कहके बुलाएगा, प्यरसे वोलिय धन गुरुनान, मा, मां को गुरुबाणी में बगवान से उपर का दरजा दिया है, प्यरसे वोलिय धन गुरुनान, भगवान से पहले मा जो बिना बोले सब समझ जाती है बिना कहे सब जानती है हमारी रक्षा के लिए अपनी जान तक दे देती है पहर से बोली अधन गुर्णान का मा आज के जीवन में ये सोजी बच्चों को होनी बहुत ज़रूरी है बहुत ही ज़रूरी आज के जनरेशन अपनी माता पिता का सतकार नहीं करते और ये इतना बड़ा अपराद है इतना बड़ा पाप है कि इसके वारे में बताया नहीं जा सकता पहर से बोली अधन गुर्णान अब सोचिए बाबा नंसींजी की ये कीमती बचन कितना है कमाल के कीमती बचन जिए अगर पुत्र पिता के आगे पतनी पती के आगे और शिश्य गुरु के आगे तीन भव पढ़ ले ध्यान देना बड़ा कीमती बचन नहीं बड़ा नंसींजी का पुत्र पिता के आगे पतनी पती के आगे और शिश्य गुरु के आगे तीन भव पढ़ ले उसे किसी जब तब की जरूरत नहीं उसे कोई साधन अपनाने की जरूरत नहीं वो क्या भगवान के दर्शन मांगेगा ऐसे बालक के ऐसे शिश्य के ऐसी पतनी के बगवान दर्शन करने आएगा प्यार से बोली अधन गुर नानक कितनी बड़ी बात कह दी बबा नंसी चिने जन्मों की गालना गालनी पड़ती है प्रभू को पाने के लिए पर यहां पर कह दिया तीन भव पढ़ ले भव का मतलब क्या होता है बबबा भला जे बबबा भूला जे बबबा भाना जे जो कहो सात बचंच जो करे सात बचंच डांट दे सात बचंच और भाना वो जो भी करे सात बचंच कोई गलती हो जाए डांट दे भूल गई प्यार से वोलिय अधन गुर नाने भूल गया जे बड़ा मुश्किल है बड़ी ध्यान से विचारने इस बात देखें यहां पर यह नहीं कहा कि पुत्री पिता के आगे नहीं पुत्री पिता के आगे जो जिसके लिए मुश्किल है वो बात कही है बेटा पिता के आगे बोलता है पिता का पुत्र से प्यार होता है पर बेटा अक्सर बोलता है प्यार से वलिय धन गुर्णानक यहां पर का है बेटा पिता के आगे तीन भव पड़े भला जी जो कहो ठीक है जी जो करो ठीक है जी डांट दो तो भी ठीक है जी प्यार से वोलिय दन गुर्णानक कोई जब तब करने की जरूरत नहीं बाब अन्सिंजी के बचन गुर्णानक के दर्शन देने नहीं करने आएंगे प्यार से वोलिय दन गुर्णानक पत्नी का पती के आगे बड़ा मुश्किल होता है पिहर से बोली अधन गुर्णानक, पतनी का लड़की का पिता के आगे नहीं का, लड़की का पती के आगे का है, तीन भव पढ़ ले, पिहर से बोली अधन गुर्णानक, बड़ा मुश्किल है, और जो कर ले, किसी जबतफ की जरूरत नहीं, पिहर से बोली अधन गुर्णान शिष्य का गुरू के आगे यहां पर हम सब आगे जिसने गुरू का हुकम मान लिया सरमाते पे रख लिया गुरू जो करे भाना गुरू डाइट दे जे गुरू चिड़के ते हर्सिवोली अदन गुर्नाने जो गुरु कहे अमिर्द तुपले उठो तो उठोंगा बस सवाल नहीं के क्यों किसी नित नहीं की एं rays दन गुर नहीं दन गुर्नाने आज का शबर सर्वन की जिये कितने कीमती पंक्तिय हैं। हमें तानी मार रहे हैं, हमें जंसाद दे हृए। आज के युग में इसकी बहुत जरूरत है माता पिता को छोड़ कर माता पिता की सेवा छोड़ कर तु तीर्थो परिशनान करता फिरे प्यार से वोलिय दन गुर्णान बाई गुर्दाश ची कहते हैं ये ऐसा है जैसे तु घूमने गया पिकनिक पर तीर्थो पर नहीं गया प्यार से वोलिय दन गुर्णान बाव कोई फल नहीं मिलने वाला तुझे कुछ भी कर ले दुनिया के सारे नेक काम कर ले इबादत तक कर ले अगर माता पिता की सतकार नहीं करता माता पिता को छोड़ कर उनकी सेवा छोड़ कर तो कुछ भी करता है, कुछ चीज का कोई फल नहीं, पिर हर से वोलिय धन गुरनानक, धन गुरनानक, भाई सब गुरदाज जी ने जब ये लिखे हैं तो उसकी हेड्लेंड दिये, कि मापया दे अपकारी, दे जप तप निफल हन, पिर हर से वोलिय धन गुरनानक, जो माता प पिता को छोड़कर चाहिए जप करे चाहिए तप करे हुसका कोई फ़ल नहीं ठीक हार से बोलिया करें और बड़ी ध्यान से आज के पर करने की कोशिश करें बड़ी ध्यान से खास करके जो बच्चे हैं उन्हें इस बात को समझना होगा वर्ना जीवन में ठोकरे ही ठोकरे हैं माता पिता के आशिरवाद के बिना प्यार से बोलिया धन गुर्णानिक एक माँ की असीस बच्चे के सितारे पलट के रख देती है जमीन से उठा कर आसमान पर पहुंचा देती है माँ के हिर्दे से निकली हुई असीस बाबा नंद सिंग जी के बचन प्यार से वोलिय धन गुर्णानक, धन गुर्णानक, माह के हिर्दे से बच्चे के लिए बद आसिस तो निकल ही नहीं सकती, पर जब बच्चे माता के साथ अनादर करते हैं, पिता के साथ अनादर करते हैं, तो परमेशर को नहीं भाता हो, उसकी सजा वहां से मिलती है, प्या और से वो लिए धान गुरुनाने धान गुरुनाने धान गुरुनाने माप्यों पर हर नहावड़ो अट सठती रत कुम्मनिवाणी माप्यों पर हर नहावड़ो अट सठती रत कुम्मनिवाणी माप्यों पर हर नहावड़ो अट सठती रत कुम्मनिवाणी माप्यों पर हर नागना अट सठती रत कुम्मनिवाड़ो माप्यों पर हर सुने वेद इस वार की पंक्तियों को ध्यान से सुने माप्यों पर हर सुने वेद भेद न जाने कथा कहानी भाई साब भाई गुर्दास जी कह रहे है माता पिता की सेवा छोड़कर पड़ी ध्यान से इस प्राइट को सुनना साथ संकच बहुत सारे लोग कहते हैं मेसेजिस आते हैं भाई साब आप जो कता करते हो नँद अभी थोड़ी गहरी कता करने शुरू कर दिया समझ में नहीं आते हैं वो कहानियां सुनाय करो ने जैसे आप सुनाते थे कभी-कभी पहले थोड़ी समझ में आ जाए बात भाई साब गुर्दाश जी कह रहे हैं इसे समझें कि हमारी समझ में यह बाते क्यों नहीं आती हम कहां चूक कर रहे हैं एक तो होता है कोई नया नया जुड़ा है अब बाणी सुननी पढ़ने शुरू किये उसे नहीं समझ में आता इस एक्सेप्टेबल बात समझ में आती है कई सालों से कोई सुन रहा हो किर्तन फिर भी अगर बात समझ में नहीं आ रहे है नितिने भी कर रहे हैं अमर्तले भी उट रहे है तो उसका ये दोश है जो भाई साब भाई गुर्दाश जी जिसके तरफ इशारा कर रहे है प्यार से वोली अदन गुर्णान अगर गहरा ग्यान समझ में नहीं आता बाणी की गहराई पकर में नहीं आती तो भाई साब भाई साब गुर्दाश जी कह रहे है उसकी वज़ा ये है क्या मापयों परहर सुनैं वेद्ब माता प्रेता की सेवा चोड़के वेदों का ग्याण समझने की कुशिश करता है वेदों को सुनता है sare ना जानें कर था कहाणी वह उसका भेद जो वेद कहना चाहते उसके लिए उ derived पहानी बन के रह जाएगी बस प्यार से भोली अधन गुर्णानेक बात को समझ नहीं बड़ी गहरा इसे एक पंक्ति का एक होता है शबदार्थ एक होता है भावार्थ भावार्थ गुर्गोविन सिंग जी महाराज के बचन जो जितना गहरा उतरेगा उतना गहरा अर्थ निकाल कर ले आएगा बानी का उतने कीमती मोती निकाल के ले आएगा जो माता पिता के सेवा छोड़ कर ग्य करन इसे कहा था तो ने जब ग्यान पाने की कोशिश की थी आज तेरा ग्यान साथ क्यों छोड़ रहा है पता है करन का ग्यान उसका साथ छोड़ गया था जब अरजुन से आखिर में युद हो रहा था उसका उसका उसे कुछ याद नहीं आ रहा था ना कोई मंत्र ना कोई श्र्श्तृ चलाने की विद्या खुछ सब भूल गया तो रोने लगा कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ ये मेरे गुरू का शराब है, तो कृषिन जनी कानपर नहीं ये तरी गुरू का शराब नहीं, ये श्रिष्ठी का निएम है जो इंसान विद्या पाता है ज्यान हासिल करता है पर उसके पीछे कारण लोक कल्यान नहीं है केवल प्रतिस प्रद्दा है आगे बढ़ना है, आगे निकलना है पर उसके मन में ये बावना नहीं है कि मैं ये ज्यान हासिल करके किसी की मदद कर सकूँगा तो ये श्रिष्टी का नियम है जब जरूरत पड़ेगी ये ग्यान साथ छोड़ देगा प्यार से वो लिए धन गुरुनान धन गुरुनान हम कोई भी फील्ड में हो कोई भी ग्यान हासिल कर रहे हो हमारी कोशिश होने चाहिए सोच ही होने चाहिए चाहे मैं इससे पैसे कमा कर किसी की मदद कर सको चाहे इस ग्यान को मैं दूसरे को दे कर उसकी मदद कर सको मन में ये भावना होगी तो ये ग्यान फल दायक होगा तो यहार से वो लिए धन गुरुनान और यहां पर कहा है माता पिता के सेवा छोड़ कर चाहे तू कितने भी वेद पढ़ ले, शास्तर पढ़ ले, कीरतन सुन ले, ग्यान हासिल करने की कोशिश कर ले कुछ भी हासिल नहीं कर पाएगा, तू गहरा उतर ही नहीं पाएगा तेरे लिए वो एक कहानी रह जाएगी कि एक राजा थी एक रानी थी, प्यार से बोलिये धन गुरुनानिक, धन गुरुनानिक, कितना गहरा पॉइंट है साथ संगर जी, माता पिता, माता पिता, इनके जैसा तो कोई है ही नहीं, जहां जहां भी गुरुबानी में, ये बात प्रभु का सवरूप कैसा है, प्रभु का सभाव कैसा है, गुरुनान का सभाव कैसा है, निरंकार का इकोंकार का सभाव कैसा है, तो बार बार उसकी तुलना माता और पिता से की गई है, तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा बंदब, तू मेरा प्राता, तू मेरा पिता तु है मेरा माता तू मेरे जी प्राण सुखदाता माता पिता प्यार से बोली अधन गुर्णानक परामई यहां बार्क तेरा है भगवान में तेरा बालक हूँ काहे न खंडस अवगुण मेरा सुथ अपराद करते है जेते जननी चीतन राखश देते है भगवान मेरी माता तो मेरे अपराद नहीं देखती तू क्यों देखता है तू भी तो मेरी मा है प्यार से बोली अधन गुर्णानक भगवान को मा का दरजा मा को भगवान का दरजा इसलिए कहा जाता है कि भगवान ना दिखाई देने वाले माता पिता होते हैं और माता पिता दिखाई देने वाले भगवान होते हैं यहर से बहलिये धन्गुरु नाण गानगुरुनान मां प्योपर हर नहावड़ा अटसटती रत कुम्मनवाणी मां प्योपर हर नहावड़ा गुर्पर में शरसार ना जाने गुर्पर में शरसार ना जाने गुर्पर में शरसार ना जाने माप्यों पर हर महावड़ा अच सठती रत कुम्मलवाणे प्यास शरसार ना जाने प्यास शरसार ना जाने धन गुर्पर में शरसार ना जाने आज सोचे सोचन होवई का आखरी दिन है गुर्पर में दास बड़ी मुश्किल से यहां पर रुख रहा है यह तो सोचे सोचन होवई पर ही चालिया हो सकता है इतने इसके गहरी पॉइंट से पर आगे भी बढ़ना है इसलिए आज क्योंकि माता पिता को भी तीरत का दर्जा दिया गया है बाड़ी में प्यार से वोलिय धन गुर्णान तीरत कोई माता पिता के सेवा कर ले सारे तीरतों का फल उसकी जोली में प्यार से वोलिय धन गुर्णान और माता पिता को छोड़ कर चाहें कितने भी तीर्थों का इश्णान कर ले सर्वन कर रहे हो आप बार बार कि वो तीर्थों पर नहीं गया है गूम नहीं गया है भी हर से बोली अधन गुर्णान भाई सब भाई गुर्दास जी कह रहे है आगे मापयो पर हर करे तप वन खंड पूला फिर भी बाने कोई मापापीता की सेवा छोड़ कर तप करने चला जाए जंगलों में बाई सब गुर्दास जी कहते है जैसे वो रास्ता बटग गया और जंगल में खो गया और बटग रहे बस टिया हर से बहली अधन गुर्णान वन खंड पुल्ला फिरा भिवानी वो भूल गया है रास्ता और जंगल में भटक रहा है सारी जंदगी भाव तब नहीं कर रहा है वो रास्ता ही भटक गया है वहर से वहली अधन गुर्णाने रास्ते बटकने वाले की क्या हालेत होती है जो मंजल तक ना पहुंच पाए तूटकर गिरकर खातम हो जाता है वहर से वहली अधन गुर्णान एक मिसाल आती है थियास में एक बालक जवान लड़का इसकी बूड़ी माह है बजुर्ग माह उसकी सेवा करता है माता का कोई भी मा बजुर्ग है बुड़ी है अपने आप कुछ नहीं कर सकती ये बेटा ही संबालता है पर बेटा बड़ा लायक है नाम जपने वाले रात भर इवादत करता है जिन में माता की सेवा भी करता है काम भी करता है और इवादत का रंग इतना चड़ा है इतना चड़ा है कि उस से मन किया उसका बार बार कि मैं हज कर रहा हूँ खुदा के घर के दर्शन कर रहा हूँ पहर से वो लिए धन गुर्णा आने का अब इबादत करकर के रंग चड़ गया मन कर रहा है दर्शन करने का एक दिन माता से कहते है माता मेरा जाने का मन कर रहा है चला जाओ मा की आँखों में आसु आ गए कह लेगी बेटा तेरे सिवा मेरा कोई भी नहीं तेरे सिवा मेरा कोई भी नहीं है तू चला जाएगा मेरा क्या होगा मेरे मरने का इंतिजार कर ले जब मैं मर जाँ तब हज कर आना प्यार जिवोलिय दन गुर्णान बेटा मायूस हो गया, कुछ कहां नहीं मा किया गया इस परकार दो-तिन बार बेटे ने माता से बात की माता हर बार ये कहके रोक देती अब बेटे से नहीं रहा गया, बिना बताए एक दिन रात को घर से चला गया हज की यात्रवे माता को पता चला, क्या कर सकती है, आँखों में आसु आ गए, कुछ ने का क्योंकि मा के हिर्दे से कभी बदासीस नहीं निकल सकती प्यार से बोलिया धन गुर्णा पर ये बात खुदा को नहीं भाई खुदा को कैसे बास सकती है पालक से क्या कह रहा है बगवान कि उस फरिष्टे का नाम मा है, प्यार से बोलिया धन गुर्णा नक जो धर्ती पर मैंने तेरे लिए भेजा है और उस फरिष्टे को कोई, उसकी सिवा छोड़ कर कोई मंदिर मस्जिद गुर्दवारे में जाकर बैठा रहे कोई लाब नहीं, वरना उल्टा पाप है, प्यार से बोलिया धन गुर्णा नक हाँ, उसकी खुशी से, उसकी इजाज़त से, जाहिज जरूर्द अब यहां पर घटना क्या घटती है, वो जा रहा है, सफरताय कर रहा है, कई दिनों का सफर है, रास्ते में एक गाउ आया मस्जिद आई, वो मस्जिद में सिजदा करने चला गया, अजान का समय, सिजदा करने बैठ गया, एक चोर चोरी करके भागा, लोग पीछे पढ़े हैं, चोर मस्जिद में दाखिल हुआ, इस नौज़वान को देखा कि यह अपनी अबादत में मगन है, इसके थैले में चोरी का सामान डाल दिया, और चोर सिजदा करने बैठ गया, प्यार सिजदा करने बैठ गया, अब लोग आए, सब की चेकिंग हुई तो इसके थैले में से, वो चोरी का सामान निकला, काजी के पास ले जाया गया, काजी ने कहा, इतना बड़ा अपराद, चोरी इतना बड़ा अपराद नहीं, पर चोरी करने के लिए नमाज का सहारा ले, सिजदा कर रहा है खुदा को, लोगों का नमाज में से विश्वास उट जाएगा, इसकी सजा ये है, वैसे तो चोरी की सजा केवल हाथ काटना है, हमारे यहाँ, इसके पैर भी काटो, इसके आंखे भी निकाल लो, और सारे शहर में गुमा के, वाँ में गुमा के डिंडोरा पेट के बताओ, के चोरी करने के बाद, जो नमाज का सहारा ले, सिजदे का सजा सहारा ले, उसकी सजा ये है, जो बंदगी को बदनाम करे, तो ये बोल उठा, प्यार से वहली अधन गुरना ने, कहने लगा, नहीं नहीं, मेरे हाथ काटो, मे पर डिंडोरा पीट के ये मत कहूं के चोरी करके, नमाज का सहारा लेने के वैसे, इसे सजा मिली है, नहीं, कहो ये, कि जो माता की सेवा चोड़ कर, हज को जाते हैं, खुदा उन्हें ये सजा देते हैं, जो घर में माता बैठी है, कि मैं तो बंदगी करने जा रहा हूं, मै मा की सेवा छोड़ कर इबादत करेगा, मा की सेवा छोड़ कर हज पर जाएगा, तो ये सजा है, प्यार सिवलिय दन गुर्णानुख, भाई गुर्दाज जी, इसलिए बार बारेक एक पंक्ती में समझा रहे हैं, मा पे ओ परहर जो माता-पिता को छोड़ कर बखती करने माप्यों पर हर करे तप वन खंड पुल्ला फिरें भी बाणी माप्यों पर हर करे तप माप्यों पर हर करे तप वन खंड पुल्ला फिरें भी बाणी गुर्पर में शर्सार ना जाने गुर्पर में शर्सार ना जाने माप्यों पर हर नहावना अट सकती रत कुम्मन वाने माप्यों पर हर ना जाने अट सकती रत कुम्मन वाने माप्यों पर हर नहावना अट सकती रत कुम्मन वाने गुर्पर मेशर सार ना जाने सारे धार में कार्य कर रहा है और धर्म की सार नहीं जानी पर हर से वोलिय धन गुर्णाने भाव तु परमेशर के रास्ते को पाने के रास्ते को समझी ही नहीं पाया कि पाना कैसे है परमेशर को छोड़ कर कैसे कोई परमेशर को पा सकता है पिहर से बोलिय धन गुर्णाने आगी की पंक्तिया सर्वन केजिए मापयो पर हर करे पूज देवी देवना सेव कमानी पिहर से बोलिय धन गुर्णाने माता पिता की सेवा छोड़कर देवी देवताओं की पूजा करता है सेवा करता है कोई लाब नहीं होगा भाई साब भाई गुर्दास जी कह रही है प्यार से बोलिया दन गुर्णाने दन गुर्णाने एक माँ माता की मूर्ती के आगे लड़ों का भोग लगा रही है एक माँ माता की मूर्ती के आगे लड़ों का भोग लगा रही है बालक आया चोटा, लड़ो उठा लिया, फिर हर से बोलिया धन गुर्णान, मा कहती बेटा नहीं, पहले माता भोग लगाएगी, पहले माता खाएगी, फिर हम खाएगी, अगर पहले खा लिया हमने, तो पाप लगेगा, फिर हर से बोलिया धन गुर्णान, धन गुर्णान, चोटा सा बालक नादान है पर सच बोलते है न बच्चे उसने सच बोल दिया कह लगा माँ फिर तो आपको बहुत पाप लगता होगा रोज माँ केती है मुझे क्यों पाप लगता होगा मैंने क्या किया है कह लगा नहीं दादी माँ अमारी माता है न आप सबसे आखीर में उन्हें देते हो, पहले खुद खाते हो, पहर से बोलिय अधन गुर्णानक, आपको रोज कि तरह पाप लगता होगा, ये सच है, पहर से बोलिय अधन गुर्णानक, हम सब जानते हैं, कि ये सच है, आज के युग में, जो लोग अपनी माता का सतकार नहीं करते, बाई साब बै गुर्णास जी कहते हैं, घर में अपने बुज़ूर्गों का सतकार नहीं करते, मापे उपर हर करे पूज, अपने माता पिता की सेवा छोड़ कर, देवी देताओं की पूजा करता है, सब कुछ जायज है, अगर माता पिता की सेवा करते हुए करे तो, थोड़ की एक अभी फाल बहुत जादा है, और छोड़ कर करे तो चाहे कितना भी कुछ भी कर लें, जीरो है, मैं नहीं कह रहा है, बाई साब बाई गुर्दाश जी कह रहे हैं, बेद शास्त्र कह रहे हैं सारे धर्म गरंत कह रहे हैं, कुरान शरिफ तक ये कह रहे हैं, बेहर से बोलिया धन गुर्णानक, कि जिसे अपनी माता में भगवान नहीं दिखाई दिया, वो मूर्ती में कहां डूनने गुम रहा है, बेहर से बोलिया धन गुर्णानक, धन गुर्णानक, मापयो पर हर कर करें पूज आयो पर हर करें पूज देवी देव नसेव कमाली मापयो पर हर करें पूज देवी देव नसेव कमाली चर्का कमानी गुर्पर में शर सार ना जाने गुर्पर में शर सार ना जाने माप्यों पर हर नहावणा अच्छ ती रत कुम्मन वाणे माप्यों पर हर नहावणा अच्छ ती रत कुम्मन वाणे चार से वोलिय धन गुर्णाने माप्यों पर हर नहावणा अच्छ ती रत कुम्मन वाणे तू तीर्थों परिश्णान करने नहीं गया है तु हज करने नहीं गया है तु हर मंदर सहीब नहीं गया है तु घूमने गया है पिकनिक मनाने फ्यार से अलिय दन गुर्णान बई शब बई गुर्दास जी कह रहे है किसी ने बड़ा खूब लिखा ये कि तुझे तीरतों पे शिनाने करना है हजी करना है तुझे उसका फल चाहिए कहते है मैं तुझे तरीका बताता हूँ घर बैठे कैसे तेरा तीरत हो कैसे तेरा हज हो कैसे तू गुरामदाजी के शरोवर में शिनान कर सकता है घर बैठे कैसे तुसी राजी जे अपना रब करना मादी खिदमत में रज रज करना पिहर से बोलिय दन गुरनानक तुसे राजी जे अपना रब करना मादी खिदमत रज रज करना मादे चरना चे सिर रख देना कार बैठिया जिनाने हज करना पिहर से बोलिय दन गुरनानक कि हज करने का मन करें मा के चर्नों में अपना सर रख दो पिखर से वोलिय दन गुर्णानिक इसको थोड़ा गहराई से समझ लेना मा के चर्नों में सर रखने का मतलब यह नहीं कि केवल सर चर्नों में रख दो हजो गया उनकी खुशी पराफ्त करना उनकी असीस लेना मा का हिर्दा कभी परशंद होता है जब पुत्र बात मानता है बेटा मा के बताए हुए रास्ते पर चलता है मा के बrier से वोलिय दन गुर्णानिक जिस रास्ते पे चलकर माता को खुशी हो वो रास्ते पे चलो जिसे रास्ते में चलकर पिता प्रखुश हूँ कोई यह ना सोचे कि मैं पिता का नाम नहीं ले रहा यहाँ पर माता पिता दोनों की बात की गई है दास ने पहले भी कई बार बताया है कि पिता का दर्जा माता का दर्जा बराबर कहा है बारी में पिहर सिवलिय धन गुर्णानिक माता का पहले दिया है कि मा के जैसा कोई नहीं पर पिता को कमतर नहीं कहा है तू मेरा पिता तू है मेरा माता जब हाथ में सुई चुप जाए तो आदमी कहता है उई माँ छोटी मूटी छोट लग जाए तो अपने अप निकलता है पर अगर एक्सिरेंट से बज़ जाओ ट्रक से बज़ जाओ तो निकलता है बाप रे पिहर सिवलिय धन गुर्णानिक बड़ी मुसीबत में पिता ही याद आता है मा नहीं पिहर सिवलिय धन गुर्णानिक पर पर इंदेफ़ इसका है. दिर्फ देशन सेवक मेब हुझ थीता, एक रिच-बंट सब्सकतों है, अगर जाव माटापटा कोई हम जा मेद जेती है, तुन्चि दाशु जी बड़ प्यायत Fraktion, जीन मात पिता के शेव कोई, और ये गाकर पड़े से पिहर से बोलियो धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, जिसे ने माता पिता की सेवा कर ली, वो तीर्तों पर जाए या ना जाए, सारे तीर्तों के शनान का फर उसकी जोली में, पिहर से बोलियो धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, मापयो पर हर करै दान, बेइमान, अग अज्यान परानी माता पिता की सेवा छोड़कर माता पिता को वृदाशरम में रखा हो और बाहर जा कर दान करें इसलिए दन गुरनानि बे-इमान है अज्यानी है वो परानी भाई साथ बाई-गुरदाश जी कह रहे उसका कोई इमान नहीं कोई धर्म नहीं है, एक छोटी सी घटना याद आ गए, जो दास्ती अखवार में पड़ी थी, पेपर में, एक आदमी एक और अरत को लेकर पहुंचा, बुजूर्ग और विजूर्ग और विजूर्ग आश्रमालों से कहता है कि यह रास्ते पर मुझे मिली है, इसे यहां पर पास में बेठी है, गुर्द आश्रमाली पूछते है कि आपका नाम क्या है, यह बता जेती है, रहते हैं तृ नहीं बता देती है, पहर से जो भोलिय दान, बताती है, तृ आइँ, आट्मी जो नापको क्या ले न है सार-ने paste, पहर से जो बैटाती है यह बहुत मुझने पर पैसे वैसे चाहिए तो मैं सेवा कर देता हूँ पैसे भोली अदन गुर्णान अनात अश्रम वाले उस हौरत को रख लेते हैं और आदमी चला जाते है कहते हैं कितना अच्छा आदमी था एक विजूर्ग वारत को यहां पे दाखिल कर आगया कितना दयावान था पैसे भी खर्चने को त्यार था उसके लिए और कुछ साल बाद जाके पता चला जो छोड़ने आया था वही उसका बेटा था प्यार से बोली अदन गुर्णान जब उससे पूछा गया कि तुमने सरनेम क्यों नहीं बताया माह का हिर्दा देखो प्यार से बोली अदन गुर्णान एक बच्चा जो अपने माँ को घर से निकाल रहा है जिसने जनम दिया जिसने चलना बोलना सिखाया जिसने सब कुछ किया उसे वरिदाश्रा में छोड़ कर गया और माँ का हिर्दा देखो बदासीस तो छोड़ो उसे अभी भी चिंता है कि मेरे बेटे का नाम ना खराब हो जाए प्यार से बोली अदन गुर्णान दन गुर्णान और इसलिए भाई साब भाई गुर्दाश्रा जी कहते है ऐसी माता पिता को छोड़ कर माँ पे उपरहर वर्त कर मर मर जम्मे परमपुलान प्यार से बोली अदन गुर्णान चाहे वर्त रख ले चाहे कोई धार में काम कर ले कोई लाब नहीं होगा माता पिता के सेवा छोड़ कर चाहे जो मर्जी कर ले 84 इलाख योनिया तेरे लिए त्यार खड़ी है मापयो परहर वर्त कर मर मर जम्मे परमपुलान प्यार से बोली है धन गुर्णान धन गुर्णान मापयो परहर वर्त कर मापयो परहर वर्त कर मर मर जम में पर्म पुलाडी मर मर जम में पर्म पुलाडी माप पर हर वरतकार मर मर जम में पर्म पुलाडी मर जम में पर्म पुलाडी गुर्पर में शर्सार न जाले गुर्पर में शर्सार न जाले पुर्पर बे सरसार ना जाणी माप्यु परे खर नहावणा अच सठ तीरत तुम मनिवाणी प्यार सिवोलिय धन गुर्णार इसीरे तो गुर्णार पाष्चा ने कहाए यह पंक्तिया कहनी पड़ियों ने कि जीवत पितरना माने को मुँए शरात करा ही जीते जी पाने का गलास नहीं पूछा मरने के बाद खीर पूरिया किला दारा है वैर्थ है वैर से बोलिया धन गुर्णार ने का हजर्णार ने कह सबसे मेन शिक्षा जो उनकी थी ना जैसे गुर्णार पाष्चा के तीन बातें सबसे मेन है धर्म की किर्थ करना नाम जपन और बांड के खाना मुहम्मद साहिब ने जो सबसे इंपॉर्टेंट बात मुसलमानों से कही वो ये थी कि पांच वक्त की नमाज अदा करना नहीं छोड़ना प्यार से बोली अदान गुर्णान और नमाज अदा करते हुए अगर तुम्हारा कोई कतल भी कर दे तो नमाज में से नहीं उठना ये उनकी हिदायत है इतनी जुड़कर निमाज करनी है कि चाहे कोई कुछ भी करता हो तुम्हें पता नहीं होना चाहिए और वही हज़त मुमद चाहिब माँ की एहिमित कैसे बताते हैं ये सुने जिवन न सारा जिवन नमाज अदा करने पर जोर दिया और कैसे करने उस पर जोर दिया कि कोई कतल भी कर दे तो भीच में नहीं उठना हज़त मुम्हारा कहते है माँ क्या होती है मैं तुम्हें बताता हूँ कहते हैं मेरा घर मस्जिद के सामने हो मैं मस्जिद में नमाज अदा करने गया हूँ बैठ गया हूँ नमाज अदा करने शुरू कर दी मैंने मेरे घर का दरवाजा खुले और मेरी माँ मुझे आवाज दे मुहमद तो मैं नमाज बीच में छोड़ कर मा के पास दोड़ कर चला जाओंगा प्यार से बोलिय दन गुर्णानक सब हैरान हुए कि ये क्या कहरे है मुहमुद साब कि नमाज कतल करतो तो भी नहीं उठना है और मा आवाज देतो मुहमुद साब कहने लगे जब खोदा नहीं बुला लिया तो नमाज किसे सुनानी है प्यार से बोलिय दन गुर्णानक सारे बोलिय दन गुर्णानक जब खोदा नहीं बुला लिया तो नमाज किसे सुनानी है माता पता की निराद्रे करके कोई कुर्दवारी 24 घंटे सेवा कर ले 24 गंटे नाम जप ले वियर्थ है 100% वियर्थ है उनकी खुशी लेकर एक घंटा भी सेवा कर ले कोई हजार गुना फल है जिन घरों में माता पिता की सेवा नहीं होती है उनकी निरादरी होती है उस घरों से उन घरों से बरकत चली जाती है बरकत का मतलब समझते हो कई लोग समझते धना ना बंदो जाता है ने भाई धन चाहे कितना भी आ जाए बरकत कुछ और होती है जिस घर में भरकत हो थोड़ा धन भी सुक शांती रखता है प्यार से वह लिया धन गुर्णानक पर जिस घर से बरकत चली जाए वहां पे क्रोड मन सड़े हुए जले हुए अशांत परिशान आत्मा है फिहर से वलिया धन गुर्णानक पर जिस घर से बहुत बड़ी शिक्षा देती है बहुत बड़ी है बाबा नंद सिंग जी बैठे है समाधी में स्थेते हैं बार सेवादार से जगरने की आवाज आ रहे है किसी की और जो जो से कह रहा है सेवादार से कि बाबा नंद सिंग जी हमारे गाओं के है और आप लोगोंने कभजा करके रख दिया है मिलने नहीं देते हैं पिहर से बहली अधन गुर्णाने जिस गाओं का कोई हो तो उसी अपना होता है ना कि हमारे शेर का यह कोई बड़ा आदमी ब चननन सिंग है आपके गाओं का और बड़ी उशारी हमार के कह रहे है कि आपके गाओं के हमें जाने दो बाबा नंसिंजी कहले कि बुला ले उसे अंदर आगे अंदर माथा टेका जो लाया था आगे रखा तेलफूर परशाद जो भी लाया था क्योंकि बाबा नंसिंजी बचन किया करते थे और सारे गुरू महाराज का योपदेश है एक्च्यो ने इतने गुरूं का भी योपदेश है कि कभी संतों महापुर्शों के पास खाली हाथ नहीं जाते हैं चाहे वो कितना भी कहीं खाली हाथ नहीं जाते हैं कहते थे अगर समरथा नहीं है न तो स्व पुराने जमाने में जो राक होती थी ना लकडिया जल के चूले की राक उससे बरतन मांजे जाते थे दो जाते थे थे तो स्वाई थोड़ी सी ले जाओ कुछ नहीं है तो और संतों मापुर्चों के पास गुरु के पास खारी हाथ नहीं जाते प्यार से बोलिये धन बढ़ा नहीं है जिसकाम में हाथ डालता हो नुकसान हो जाता है सुहने में हाथ डालता हूं मिट्टी हो जाती है पर चुर्ण अधन गुर्ना गुर्णा थे बड़े मुश्किल से कुछ पैसे एकठे कि यह थे इक गाये खरिए इतनी महंगी के दूद देगी और सही कर दिया कितना इलाज करा है कितना पैसा खर्च हो गया सोचा था बचे दूद पिएंगे मक्षन खाएंगे घर में से बरकती चली गई है एहर से वह लिए दन गुर्णान गार भावानन सीजी के लगे बैट नितिनेम करता है अमरतुला संभालता है कहले कि पाध्षा आपकी स आँखें बंद की होना, आँखें खोल के कहते है, माता पिता की सेवा करता है, पिहर से बोलिया दन गुर्णान, चुप कर गया, कोई जवाब नहीं, जवाब क्यों नहीं देता, कि पाशा पिता तो कब से चल बसे है, माँ घर में कमरे में बैठी रहती है, उसे दो रोटी दे देती है, पिहर से बोलिया दन गुर्णान, अब अनसिन जी कह लेगे, दो रोटी तो लोग कुत्ते को भी डाल जेती है, मैंने पूछा, सेवा करता है माता की, पिहर से बोलिया दन गुर्णान, कभी हाल पूछा है, क अभी पास में बैठा है, दुख सुख फोला है, उसे किस चीज के जरूरत है, वो परसन है तुछ पर, उसे सच कहूँ, मन तो बड़ा करता है माता की सेवा करने का, पर घर वाली ऐसी है मिली है, अगर थोड़ा भी माह के जाता हूं, जगड़ा करने लग जाती है, वो कुछ क गाएं खरीद ले, जो मर्जी कर ले, जितना मर्जी नितिनेम कर ले, तेरे घर में बरकत नहीं आ सकती, जब तक माता की असीस तुझे नहीं मिलती, प्यार से बोली है, अधन गुर्णानका, तो कहले लेगे, घर वाली को जा के समझा, बता, कि माता पिता की सेवा करने का प आप जाके भाएं गाया, घर में जाके अब बैठ गया, घरवाली पुछती क्या का बाबा इज ने, वेट कर रहे थी कि वापी साइंगे इंतिजार कर रहे थी कि वापी साइंगे पूछूगे, पर यह जवाब नहीं दे रहा है, दो तीन बर पूछा क्या लेगे, मैं तु कर नहीं पाएगी इसलिए तो पूछ मत प्यार से बोलिया दन गुरुनान दन गुरुनान को कहने लगी आप बताओ तुसे ही मैं सब कुछ करूँगी घर में भरकत आजाए गाय दूद देने लग जाए तो चनन सी ने कहा बाबान सी जी ने ये बात कहिए कि माता की सेवा करन मन से कर सकती है तो हां करने तो पूछ मत प्यार से बोलिया दन गुरुनान को उसकी आखों में आशू आगे कहे लगे सच है मैंने माता का कभी सतकार नहीं किया नहीं आपको करने दिया उसी की सजा है शायद मैं प्रण करती हूँ कि आज के बाद माता के तन मन धन से सेवा क वो जो कहेंगे उनकी आग्या में रहोंगे पर गर में वरकत आ जाए पहर से वोलिय अदन गुर्णानक बाबा नंद सिंजी के बचन यति हास में लिखा है चनन सिंग ने उसकी घर वाली ने बाल्टी गाए के नीचे रखी और गाए ने सारा दूद उतार दिया पहर से वोलि समने नहीं पोछा यह दूद लेकर आये कहलें कि बेटा क्या हो गए ऐज के अधे तो अपनी भूल का एसास हो गया है, आज के बाद हम तेरी निरादरी नहीं करेंगे, तेरी सेवा करेंगे, तु जैसा करेगी वैसा करेंगे, पर तु दूद पेले, हमें सेवा करने दे, पुरानी हमारी भूलों को बख्ष दे, प्यार से बोली एदन गुर्नानक, मा का अज़े में कोई बेटे के प्रती कुछ होगा, मा ने तो बख्षी दिया होता है, कहले बेटे पर बात बता है, तुझे अचानक हुआ क्या है, कहने लिगए बाबा नंसिंग जी के बचन है, कि जिस घर में माता-पिता का सतकार नेमा बरकत नही रती है, मा कहले लिगे धन बाबा नंसिंग जी जिनों ने कैसे सही रास्ते पर जोड़ा उनके बेटे को, देखिए कितनी कमाल का पहली हो, बाबा नंसिंग जी ने अपने से नहीं जोड़ा, आज के जमाने में किसी परखना हो, ये परख होती है मापुर्शों के कमाई वालों के, आज के जमाने में क जोड़ा कहां? माता की सेवा से. सबसे पहला सवाल क्या पूचा? अमुर्तविला है के नहीं? नितनेम करता है के नहीं? जीवन पर नजर है. माता की सेवा से जोड़ा. अपने से नहीं. पहले गुरु से जोड़ा, फिर माता पिता से जोड़ा इसलिए बाबा नंसीन जी के बचने फिर से सुलो पुत्र पिता के आगे, पतनी पती के आगे, शिश्य गुरु के आगे तीन भव पढ़ ले किसी जब तप के जरूरत नहीं, सारी प्राप्ती अपने आप हो जाएगी बिना किसी और घालना के, नहीं हर से बोलिया धन गुरु नाने के धन गुरु नाने के माप्यो पर हर नावड़ा अट सठ तीरत कुमनवाई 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 अट सठ तीरत कुमनवाई अट सठ तीरत कुमनवाई माप्यो पर नावड़ा प्यार से वह लिया धन गुरु नानक धन गुरु नानक सोचे सोच न हो वे जे सोची लख्वार गुरु नानक पशा सिध्द्धों को समझारे हैं सोच का भाव यहांपर इशनान तीरतों का इशनान यहांद एक बार नहीं सव बार नहीं हजार बार नहीं चाहे कोई लाखवार कर ले जे सोची लखवार तेरे हिर्दे की मैल नहीं उत्रेगी प्यार से वोली अदन गुर्णाने का लिए हिर्दे की मैल कैसे उत्रेगी गुर्वानी में कई परकार बताए हैं सत्गुरो की को तीरत का दर्जा दिया है, नाम को तीरत का दर्जा दिया है, सादू को तीरत का दर्जा दिया है, माता पिता को तीरत का दर्जा दिया है, दया को तीरत का दर्जा दिया है, पर हर से वोली अदन गुर्णाने का यह हैं असले तीरत, इन में से एक भी अपना ल माता पिता, माता पिता, एक बड़ी प्यारी घटना है, बड़ी गहरी शिक्ष्या देने वाली है। खुदा के तरफ से एक तियार था, खलकत को उपदेश देना, पर क्रोधी सबाव होने के वज़ा से, कईयों को कड़वे बोल देने, कईयों का मन दुख जाना, कईयों का हिर्दा दुखा देना, और तो और कई बर खुदा से जगड़ पड़ते थे, खुदा से सीधी बात थ कुछ न कुछ कई बर कह देते, पहर से वली अदन गुर्णान, और खोदा के तरफ से उनने एक तियार था कि जाके खलकत को सही रास्ता दिखाना, कमाई, पहर से वली अदन गुर्णान, और करोधी सबाव होने के वैसे, कड़वे बोल बोल देते थे, कईयों का दुख जा वो घर से बाहर निकल रहे हैं, खलकत को उपदेश देने, बहुत सारे लोग साथ में, जब अपने घर से बाहर निकलने ले लोग बाहर इंतजार कर रहे हैं, तो एक आवाज आई है, खुदा के पहर से बोली अदन गुर्णान, मुसा, आज जरा ध्यान से बोलना, आज बो बोलना, पहर से बोली अदन गुर्णान, आज जरा ध्यान से संबल कर बोलना, हजत मुसा हैरान हुए, फरियाद के, या खुदा, हजारो बाहर मैं घर से बाहर निकलाओ, हजारो बाहर मैं आपके कही से काम किये, आज क्या खास बात है कि मैं ध्यान से संबल कर बोलू, पहर से बोली अदन गुर्णान, आज आज आए, मुसा, पहले जब तु जाता था ना, घर से बाहर निकलता था, तेरी माँ सिजदे में बैठ जाती थी, फरियाद करती थी, कि मेरे बेटे का सभाव क्रोधी तो है, क् आज कर दो कुछ बोलू को जाता है क्या बार, या खुदा उसे करवे बोलों पर पर्दा डाल देना, उसकी सजाओ उसे मद देना, उसे बख्ष देना, पहर से बोली अदन गुर्नान, जितनी देर तु बार रहता था तेरी माँ सिजदे करती रहती थी, फरियाद करती रहत तो और एक माह की फर्याद खोदा नहीं टाल पाता। मुझे तेरी माह की फर्याद को मानना पड़ता था, तेरे कड़वे बोलों को संभालना पड़ता था। तुझे कभी उसका हिसाब नहीं रखा गया, तुने क्या किया है, इसका दिल दुखाया है। पर अब तेरी माह का इंतिकाल हो गया है। प्यार से बोलिया धन गुर्णानक। अब तु घर से पहली बार बाहर निकल रहा तेरी माह के इंतिकाल के बाद, अब तेरे पीछे फर्याद करने वाला कोई नहीं है। आज के बाद संभल कर बोलना। प्यार से बोलिया धन गुरु नानिक, धन गुरु नानिक, एक हजरत की मा, मा की फर्याद बच्चे की हजार गलतियों को पर्दा डलवा देती है, भगवान को मजबूर कर देती है बक्षने के लिए, प्यार से बोलिया धन गुरु नानिक, मा की फर्याद की ताकत देखिए, पक मा की दिल की असीस खुदा से मिला सकती है एक असीस पपा नंसिंजी के बचन मा चाहे कमाई वाली मा हो नाम जपने वाली पुतर भी लाइक हो मा की बात मानता हो अगर मा के हिर्दे से असीस निकल जाए गुर्णानक के पर तक दर्शन कर सकता है पिहर से बोलिये धन गुर्णानक धन गुर्णानक मा की ताकत को समझो और इसी मा के अगर हतक कर दी बेद भी कर दी बच्चे माता पिता के आगे बोलते हैं कई बार तो मैंने देखा हाथ तक टा देते हैं सोचता हो क्या होगा इसका क्योंकि सिर्ष्टी नहीं छोड़ेगी पिहर से बोलिये धन गुर्णानक धन गुर्णानक उन्हें हक्या हम पर हाथ उठाने का वो हमारे माता पिता है हमें एक परसंट भी अधिकार नहीं है पिहर से बोलिये धन गुर्णानक अगर गलती हो गई है, माँ तो माँ है ना, चरन पर जाके, चरन पकट लो घर में जाके, और कह दो आज के बाद में आगे से नहीं बोलूगा, वो तो माफ कर दे कि खुदा भी माफ कर देगा, तो हर से वोलिया दन गुर्णानक, वरना चाहिए जितना मजीब पढ़ लो, जितना मर्जी ग्यान आशिल कर लो, जो मर्जी कर लो, धक्के ही धक्के लिखे हैं, यहाँ पर भी, वहाँ पर भी, पहर से बोलिया दन गुर्णानक, दन गुर्णानक, दन गुर्णानक, दन गुर्णानक, दन गुर्णानक, दन कौन है वो फरिष्टा मा प्यार से वोलिय दन गुर्णान का और ऐसे फरिष्टे को छोड़ कर बाहर तीर्थो पेशनान करने जाए भाई सब गुर्दाज जी कहते हैं कोई फल प्राप्त नहीं होगा है ना जप का ना तप का सोच है सोच नहोगा है जे सोची लखवार प्या सतीर्तो का फल तरी जोली में यहार से वोलिया दन गुर्णान का दन गुर्णान थन गुर्णान दन गुर्णान मां प्योपर हर ना वड़ा आठ सतीरथ कुमन वाण गुर्पर में शरसार ना जाने गुर्पर में शरसार ना जाने गुर्पर में शरसार ना जाने माप्यों पर हर ना वड़ा अर्षट तीरत कुम्बन वाली माप्यों पर हर ना वड़ा अर्षट तीरत कुम्बन वाली माप्यों पर हर ना वड़ा अर्षट तीरत कुम्बन वाली माप्यों पर हर ना वड़ा अर्षट तीरत कुम्बन वाली माप्यों पर हर ना वड़ा अर्षट तीरत कुम्बन वाली माप्यों पर हर ना वड़ा गुर्परमेशर सार ना जाने गुर्परमेशर सार ना जाने गुर्परमेशर सार ना जाने गुर्परमेशर सार ना जाने माप्यों पर खर ना जाने गुर्परमेशर सार ना जाने गुर्परमेशर सार ना जाने पात्षाई दस्मी कभ्यो वाज बेंती चौपई अमरी करो हात दे रच्छाई पूरन होई चित की इच्छाई दवचर नन मन रहे हमारा अपना जान करो प्रत पारा हमरे दोस्ट सबै तुम कावों आप हात दे मोई बचावों सुकी बसे मोरो परवारा सेवन सिख सबै करतारा मोर अच्छा निज कर दे करियां संबैरन को आज संगरिययां उरन होई हमारी आसां दोर पजन की रहे पे आसां तुम्ये चाड कोई और ना क्याओंarp सेवक सिख हमारे तारियां चुझन सतर हमारे मारे आप हात दें मुझे यु भरिये हर्ण काल कात्रासिन वरिये हुझो सुदा हमारे पच्छा सिरियस तुझ जो करियो रैच्छा राक ले मुई राक नहारे साहिब संत साहिब ब्यारे देन बांध दुस्टन के हंदा काल पाई ब्रह्मा वपतरा, काल पाई कर भिशन प्रगासा, सगद काल का किया तमासा, जवन काल जोकियो, पेदुराज ब्रह्मा जोकियो, जवन काल सब लोक सोवारा, आसकार है ताए हमारा, जवन काल सब जगत बनायो, देव दैप जच्छन उप जायो, आद अन्ते के अवदारा, सोई गुरु समझेो हमारा, नम्सकार्त सही को हमारी, संद प्रजाज ने आप सो आरे, सेवकन को सेवगुन सुक दीयो, संधरन को पल मोबद कीयो, कट कट के अंतर की जानत, पले बुले की पीर बचानत, चीटी ते कुंचर अस्तोला, संपर्त्र प प्रिश्ट कर बोला, संतन दुख माए ते दुखी, सुख पाए सादर के सुखे, एक एक की पीर पछानत, पड़ के पड़ की जानत, जब उद कर्ख करा करतारा, प्रजा तर्त तब ने आपारा, जब आ कर्ख करतों कब हो, तब ने मिल्त देतर सब, जेते बदन स्रेच सब आप आपनी मोजे उतार, तुम सब हीते रहत निरालम, पेद पेद यारियालम, नरंकार निर्वकार निरलम, आध अनीले अनादिय संब, तांका मूड उचारत पेदा, जांको पीव ना पाबद बेदा, तांको कर्वान अन्माने दुख, महा मूड का चपेद ना जान, महा अन्देव को कहत सदाशिवड, नरंकार का चीनत नाए पेद, आप आपनी बुद्हें जेते, अन्दक पेन पेन तोई तेते, तुमरा लखा न जाई पसारा, कहे कुछ सजा प्रतम संसारा, एक है रूप अनूप सरूपा, अन्दक पयोरा वकई कोपा, अन्दज जेरज सेत अन्दक पुझ खान बाहो रच देगी, कहों कोल राजा हव बैटा, कहों समट में संक्र फैठा, सगरी श्रीश दिखाए अचंभव, आद जुगाद सरूप से अंभव, अवर अच्छा मेरी तुम करो, संधियो बार या सिर संगरो, दोष्ट जिते अठ वतियों तो पाता, सगल मलेश करो रण काता, जे आस तुझ तव सरनी परे, इनके दोष्ट दुखत हव मरे, उर्ख जवन पक परें ते हारे, इनके तुम संपड सब तारे, जो कल को एक बार ते हैं, आखे काल निकटनी हैं, अर अच्छा होई ताए सब काला, उस्टी आरिष्ट तरे तत काला किर्पा द्रिक्स अंजाए ने हरो, आखे तापत नगमों हरो, औरे दुसीद करमों सब होई, उस्ट जाच वै सके न पोई, एक बार जिन तुमें समारा, आग पास देताए उमार, जिन नर नाम ते हारों काहा, उस्ट नोग ते रहा, घडग के त मैं सरने ते हारी, हाप हा सर्व टोर मों साई, दुस्ट दुख दे ले ओ बचाई, खडग के त मैं सरने ते हारी, हाप हाथ दे ले ओ बारी, सर्व टोर मों साई, दुस्ट दुख दे ले ओ बचाई रामकली महला तीजा अनन्दे क्योंकार सद्गुर परसाद अनन्द पेया मेरी माई सद्गुरु मैं पाया सद्गुर तांपाया सै जिसे की मनवजिया वाधाया रागरतन परवार परिया शब्द गामाया सब्दो प्रदावो हरी के रामन दिल साया कहे नानक आनन्द हो आसत्गुरु मैं पाया मेरे मान मेरे आतु सदारो हर नाले हर नाल रोतु मन मेरे दूख सविसार ना अंगी कारो करे तेरा कार सब सवार ना सब्दाविया सम्रसु आपी सोख्यों मदों मिसारे करे नानिक मन मेरे सदारो हर नाले साची साईबा क्या नहीं कर तेरे करतां तेरे सब दिख है जिवें सोपावे सोपा सिर्ष ला तेरी नाम अनुसावे नाम जिनके मन उस्यावाजे शबत देरे कहे नानक सचे सेल क्या नहीं घर तेरे साचा नाम मेरा अधारो साचा नाम मेरा अधारो साच नाम अधार मेरा जिन फुकां सा गुवाईयां करसां सुमन आयवस्या जिन एच्छां सा पूजयाईयां सदा गुर्बान भीदा गुर्विटों दिस्याएं बढ़े आईयां कहे नानक सुनो सुनो सुदो सबत रोपे यारो साचाना मिरा आदारो वाजी पांच शवतित करस वागे करस वागे सबध वाजे कल लाजी करतारियां माज गूतित्वस कीते काल कणठक मारिया प्र्परम्पायात जिनको से नाहं ते लागे तोहे नानिक गॉषिक वण वाजे पनन सनो वड़ भागी हो सगल मनोर्द पूरे फार ब्राम प्रपाया उतरे सगल सूरे दोग्र सत्ता उतरे सुनी सच्ची बानी संथ साजर्पै सलसे पूरे गुद्धे जानी उनते पुनीर कहते पविस्साद गुर्या पर पूरे बेनवांद नान गुर्चा रन लागे वाजे अनह दूरे सलो पान गुरु पानी पिता आता गत्मात जिस्क्राग गाई दाया प्रेल्या सब्रपदात चंगयाईयां पुरयाईयां गाचे करम हदूर करमियां पो आपने जिन्नी नाम अंधे आया जिन्नी नाम अंधे आया आहे गुरू आहे गुरू आहे गुरू मोवां ए गूरुआ हे गूरुआ हे। वारे गूरू जिन्नी नाम धे आया गए मशकत काल आनक ते मुखे उजने केती चोटे नाल बोलो वाहि गूरू जी का खालसा वाहि गूरू जी की फते फते वाहि गूरू जी का खालसा वाहि गूरू जी की फते वाहि गूरू जी का खालसा वाहि गूरू जी की फते जै गूरू जी की अब हम मंतर जाग करेंगे ओम नम्हां शीवा शीवा शीवजी सदाथ साहाई ओम नम्हां शीवा शीवा गूरू जी सदाथ साहाई ओम नम्हां शीवा शीवजी सदाथ साहाई ओम नम्हां शीवा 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 नम्हाँ शिवाँ शिवजी सदार सहाई ओम्हाँ शिवाँ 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 शिवजी सदार सहाई ओम्हाँ शिवाँ शिवजी सदार सहाई ओम्हाँ शिवाँ शिवाँ शिवजी सदार सहाई ओम्हाँ शिवाँ शिवजी सदार सहाई ओम्हाँ शिवाँ शिवाँ शिवजी सदार सहाई ओम्हाँ शिवाँ शिवजी सदार सहाई ओम्हाँ शिवाँ शिवजी सदार सहाई ओम्हाँ शिवजी सदार सहाई ओम्हाँ शिवाँ शिवजी सदार सहाई शिवजी सदार सहाई जैग्रू शिवजी की झाल